रही मैं तुमसे बहुत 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 प्यार करता हूँ ये बात मुझे तुम्हें कब से बताने थी लेकिन मैं बता ही नहीं पाया रही क्या तुम मेरे साथ अपनी जिंदगी बिताना चाहोगी स्टापलस की सीरियल अनित्मा में आखिरकार प्रेम को वो मौका मिल ही गया है अपने प्यार का इजहार करने का असल में जिस शाधी में प्रेम और रही दोनों गए थे वहाँ पर रही खत्रे में पड़ जाती है क्योंकि वहाँ आग लग जाती है और रही का तो आग से पुराना नाता है ऐसे में डरी हुई रही को प्रेम बचाता है और उसी खबरात में रही प्रेम को अपने गले लगा लेती है क्योंकि कहीं न कहीं रही भी तो प्रेम से प्यार करती है और फिर शुरू होता है प्रेम का इसहारे इश्क जहां पर वो रही के लिए अंगुठी बना कर लाया है आपको मैं कुछ नहीं होने दूगा आपको कुछ हो गया तो मैं जी नहीं पाओगा जान चली जाएगी मेरी क्योंकि प्यार करता हूं मैं आपसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूं राही अपनी मॉम अनुमा से बात कर रही थी और जिस एरिया में वो बात कर रही थी वहाँ पर अचानक से आग लग गई और राही का ध्यान जो था वो वीडियो कॉल की तरफ था तो आग लगी और राही को पता नहीं चला और राही का एक past trauma है रह चुका है कि वो आग से जो आध्या का trauma था तो वो राही एकदम सुन पड़ गई उसे समझ नहीं आ रहा क्या किया जाए और प्रेम उस वक्त अपने एक प्यारी सी अंगूठी बना कर क्योंकि उस टाइम उसके पास कोई अंगूठी नहीं थी तो फूलों की एक अंगूठी बना कर प्रेम आता है उसको देने के लिए बड़ जैसे ही वो देखता है तो वो भागता हुआ जाता है और उसे उठा के राही को एक safe जगा पर ले दिया है तो फिर पूरा किया जाए तो वो बहुत कुछ बोलता है राही को अपने दिल की हर तरह से बात बताता है भाई प्रेम की दिल में तो प्रेम बहुत दिनों से भरा हुआ था और आज जब उन्हें मौका मिला है तो उन्होंने राही को बोलने का मौका ही नहीं दिया ज़रा देखें कैसे राही के इर्दगिर्द खुमते हुए वो अपने प्यार का इजहार करने लगे और राही चुप चाप उसकी बाते सुन रही है ज़रा प्यार सबस्टों प्रेखें का इर्दगिर्गिर्ण प्रुमते है वही प्रेम हो गाहो गाहता здесь यह प्रपोजल में फ्रपोजल तहाः और कम कम बोवाने लуш पष्ता तो होगा कि मैं राई को प्रपोस करहा हम उसे बहुत भोатив को अपने मन की बाद भूख और उसके बाद राहिक को शुलcht ही नहीं आ रहा है तो आप देख भी लेंगे कि वो असली में ने किया इसकेट बोर्ड पे हम उसको पकड़ के गाड़ी को पकड़ के मैं उसके पीछे पीछे जा रहा था तो बहुत मुश्किल होता है कुछ चीजे हम फर्स टाइम करते हैं लेकिन वही है कि मतलब डरना नहीं है और डर के आगे जीत है तो होई जाता है आए होप कि ओर्डियंस को पसंद है फिलाल तो राही खामोश है और उसमें प्रेम के इजहार का इकरार नहीं किया है लेकिन जल्द ही राही अपने प्यार का इजहार जरूर करेगी क्योंकि यही तो लेकर आएगा कहानी में नया ट्विस्ट मुंबई से कुनाल उपाधि हाई के साथ बिरो रिपोर्ट